bilaspur की नम्होल उपतहसील के गांव घुमानी में एक व्यक्ति ने बड़ी बेरहमी के साथ अपनी ही विवाहिता का कत्ल कर दिया। अपनी मां के बचाव के लिए बच्चों की चीखो पुकार सुनकर ग्रामीण घटनास्थल पर पहुंचे तो ग्रामीणों ने हत्यारे पति को काबू किया। इस बारे में पुलिस को भी सूचना दी, जिस पर पुलिस ने भी मौके पर आकर पति को गिरफ्तार कर लिया है। जानकारी के अनुसार हत्या आरोपी व्यक्ति पर पूर्व में भी पत्नी के साथ मारपीट के मामले पुलिस में दर्ज हैं। आपको बता दें कि bilaspur की नम्होल उपतहसील के गांव घुमामी में व्यक्ति के द्वारा लोहे की राड से कई प्रहार कर बड़ी बेरहमी के साथ अपनी ही विवाहिता का कत्ल कर डाला है। मृतका का नाम सोमा देवी, आयु 45 वर्ष, जबकि पति का नाम जगदीश कुमार है। इससे पूर्व भी कई बार हत्यारा जगदीश कुमार अपनी पत्नी के साथ कई बार मारपीट कर चुका है।
नम्होल पुलिस चौकी के अंतर्गत ये घुवावी क्षेत्र में अभी एक इन्फॉर्मेशन मिली थी कि किसी व्यक्ति महिला का अपने घर में शव मिला शव पड़ा हुआ है। ने जाके प्राइमा फेसी देखा और तहकीकात की तो हमने शक के आधार पर उसके पति को हिरासत में ले लिया है। शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम किया जा रहा है और फर्दर कार्रवाई जारी है।
देखने वाला विषय है कि मृतका सोमा देवी ने अपने पति के विरुद्ध मामला दर्ज करवाकर सुरक्षा की मांग भी की थी, मगर सोमा देवी के मामले को हल्के से समझा गया। अगर समय रहते कानून के रखवाले समाज के ठेकेदारों ने सोमा देवी की शिकायत पर गंभीरता से सोचा होता तो आज उसकी जान बच सकती थी।